नमस्कार, स्वागत है आपका और मैं हूं आपके साथ लता। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां बंगाल में विधानसभा चुनाव से ठीक पहले ममता बनर्जी को बड़ा झटका लगा है। जहां क्योंकि अब एक बार फिर से TMC सांसद दिनेश त्रिवेदी का rajya sabha से इस्तीफा हो गया और इसके पहले कई बड़े दिग्गज नेता TMC का साथ छोड़कर ममता दीदी को टाटा बाय बाय कर चुके हैं। और इसी दौरान अब ये चुनाव से ठीक पहले जो इस तरीके से लगातार जो नेता ममता के जो दिग्गज नेता कहे जाते थे वो अब खुद ही TMC का साथ छोड़कर जो पार्टी से बाहर जा रहे हैं, इसे साफ ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि अब विधानसभा चुनाव से पहले ठीक बड़े बड़े नेताओं का पार्टी से इस्तीफा देना वाकई एक बड़ा झटका है TMC के लिए, क्योंकि जिस तरीके से लगातार दिनेश त्रिवेदी ने साफ तौर पर यह कहा कि हमें जबरन बातों, पार्टी की बातों को मानना पड़ता था, लगातार प्रदेश में हिंसा फैली हुई है, लेकिन हमें बैठे बैठे ये नहीं देख सकता था, जिसकी वजह से उन्होंने इस्तीफा दिया है rajya sabha से। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि बैठे बैठे बंधुआ मजदूर की तरह महसूस कर रहे थे। rajya sabha में बजट पर चर्चा के दौरान दिनेश त्रिवेदी ने कहा कि असल में हम जन्मभूमि के लिए ही हैं और मुझसे ये देखा नहीं जा रहा है कि हम करें तो क्या करें, जिसको लेकर उन्होंने ये भी कहा कि एक पार्टी में सीमित तो हैं और मुझसे ये सब देखा नहीं जा रहा था, जिसकी वजह से हम लगातार परेशान थे। और उसके पहले हमने देखा था किस तरीके से जो पार्टी के बेहद करीबी ममता बनर्जी के बेहद करीबी शुभेंदु अधिकारी, जिन्होंने TMC से इस्तीफा दिया, जिसके बाद अब वो BJP में शामिल हो गए। तो वाकई जिस तरीके से विधानसभा चुनाव नजदीक है और ऐसे में लगातार प्रदेश में जो लगातार सरगर्मियां नजदीक आ रही हैं, जो देखी जा रही हैं, एक के बाद एक जो झटका TMC को लग रहा है, ममता बनर्जी को लग रहा है, वाकई ये कई सवाल खड़े करते हैं कि आखिर जिस तरीके से लगातार ममता दीदी प्रदेश में एक बार फिर से अपनी सत्ता को काबिज करने का जो दावा वो भर रही थी, अपनी सरकार बनाने की जो बातें कर रही थी, इसकी हवा अब निकलती हुई दिखाई पड़ रही है, क्योंकि अब उन्हीं के नेता, उन्हीं के पार्टी के खास चेहरे उनको छोड़कर जा रहे हैं और हवाला ये दिया जा रहा है कि पार्टी में उनका दम घुटता है, लगातार पार्टी में जो गतिविधि हो रही है, लगातार जो हिंसा को बर्दाश्त करने का काम किया जा रहा है, उससे लगातार जो नेता हैं, जो TMC के कार्यकर्ता हैं, वो घुटन महसूस कर रहे थे। और इसी को लेकर आज अपनी चुप्पी तोड़ते हुए rajya sabha से साफ तौर पर दिनेश त्रिवेदी ने अपने इस्तीफे का ऐलान कर दिया और वो बहुत भावुक होकर ये बात कह रहे थे कि मुझे लगातार जिस तरीके से पार्टी में मैं काम करना चाह रहा था, मुझे उस तरीके का हक नहीं मिल पा रहा था, लगातार हम परेशान थे। और आपको ये भी बता दें, इससे पहले भी TMC के कई बड़े नेता, जो कि मैंने आपको बताया कि बेहद करीबी शुभेंदु अधिकारी भी BJP में शामिल हो चुके हैं और इससे पहले मुकुल घोष भी TMC छोड़कर BJP में शामिल हो गए थे और इसके अलावा अर्जुन सिंह और राजीव बनर्जी भी BJP में शामिल हो गए, जो कि लगातार जिस तरीके से TMC के दाहिना हाथ कहे जाते थे, लेकिन अब जब चुनाव नजदीक है, लगातार ममता दीदी को हम पिछले एक दो सालों से सुन रहे थे कि लगातार वो चीची काका की राजनीति करते आ रही थी और इस तरीके का माहौल पश्चिम बंगाल में बनाया जा रहा था कि उसकी बानगी अब साफ तौर पर इस तरीके से दिख रही है कि उनके खुद के नेता उनका साथ छोड़े। और इसी कड़ी में जिस तरीके से हमने देखा था कि BJP की परिवर्तन रैली को रोकने की लगातार पश्चिम बंगाल की जो सरकार है, जो delhi, जो पश्चिम बंगाल की पुलिस है, वो कोशिश कर रही थी, उसको भी मुंह की खानी पड़ी है। क्योंकि अब आपको बता दें कि जिस तरीके से ममता बनर्जी जो रैली को रोकने का काम कर रही थी, उनको कड़ी चपेट लगी है। आपको बता दें कि याचिका जो उनकी थी वो खारिज कर दी गई है। कलकत्ता हाईकोर्ट ने पश्चिम बंगाल में जारी BJP की परिवर्तन यात्रा रैली पर जो रोक लगाने की याचिका लगाई थी उसको फिलहाल खारिज कर दिया गया है। तो जिस तरीके से लगातार आप देख रहे हैं कि एक के बाद एक ममता दीदी सिर्फ और सिर्फ अपनी बातें को आगे रखने के लिए, सिर्फ और सिर्फ अपनी मोनोपोली करने के लिए लगातार जिस तरीके से वो राजनीति करती हैं, तुष्टिकरण की राजनीति करती हैं, आतंकवाद को बढ़ावा लगातार देने का वो काम करती हैं, क्योंकि जिस तरीके से हम सभी को पता है कि पश्चिम बंगाल में कैसे घुसपैठियों को शरण दी गई है, अब इन सबका खुलासा भी बहुत जल्द होगा और जल्द ही घुसपैठियों को पश्चिम बंगाल छोड़कर भारत से बाहर जाना होगा। इसकी चेतावनी भी Amit shah ने साफ तौर पर दे दी। लेकिन इन सबके बीच बड़ी बात यह है कि एक बार फिर से ममता बनर्जी जो कि लगातार प्रदेश में एक बार फिर से अपनी सरकार बनाने का जो दम भर रही थी, उनको बड़ा झटका लगा है, क्योंकि एक के बाद एक बड़ी दिग्गज नेताओं के बाद अब दिनेश त्रिवेदी ने भी TMC का साथ साफ तौर पर छोड़ दिया है। हालांकि इसके बाद आपको बता दें कि बौखलाहट में आकर TMC का भी बयान सामने आया और उन्होंने साफ तौर पर दिनेश त्रिवेदी पर जमकर निशाना साधते हुए कहा कि किसी और को मिलेगा ये पद तो आप चाहे जितने भी पद बांट लीजिए, लेकिन अब जो आप ही के दल के नेता हैं वो भी अब आपको पूरी तरीके से जान चुके हैं, क्योंकि किस किस तरीके की आप मोनोपोली करती हैं, किस तरीके से अपनी पार्टी में सिर्फ और सिर्फ अपनी बातों को आगे रखने का जो आप लगातार घमंड दिखाती हैं उसको अब नेता जान चुके हैं। जिसको लेकर आपको बता दें साफ तौर पर अब कई दिग्गज नेता भी पार्टी से बाहर जा चुके हैं और इसी को लेकर अब सोशल मीडिया पर भी लगातार सरगर्मियां तेज हो चुकी हैं। और इसी कड़ी में कैलाश विजयवर्गीय ने भी ट्वीट करते हुए अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि सिर्फ दिनेश त्रिवेदी ही जी जो भी ईमानदार काम करना चाहते हैं वो trinamool congress में नहीं कर सकते, अगर वो bharatiya janata party में शामिल होना चाहते हैं तो हम उनका स्वागत करेंगे। और इसके बाद आपको बता दें दिलीप घोष ने भी अपनी प्रतिक्रियाएं दी थी। तो जिस तरीके से लगातार बंगाल में तुष्टिकरण की राजनीति करके ममता बनर्जी एक कोशिश कर रही थी कि हो सकता है कि 2021 में भी वो अपनी सरकार दोबारा से लेकर आएंगे, लेकिन अब पश्चिम बंगाल की जनता ने साफ तौर पर BJP के लिए हरी झंडी दिखा दी है, क्योंकि जिस तरीके से जो प्यार बंगाल की जनता BJP पार्टी को दिखा रही है, इससे साफ तौर पर यह जाहिर होता है कि अब आगामी चुनाव में पश्चिम बंगाल में एक बार फिर से सपना देख रही थी पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी सरकार बनाने की, वो नहीं बनेगी, क्योंकि अब जो किला फतेह होगा वो BJP का होगा। क्योंकि जिस तरीके से लगातार बंगाल में परिवर्तन रैली का जो आयोजन किया गया है, जिसको लगातार रोकने की कोशिश बंगाल सरकार कर रही थी, बंगाल की पुलिस कर रही थी, वो हम सभी ने देखा था कि कैसे आ, जो बंगाल की पुलिस है वो BJP कार्यकर्ताओं के साथ मारपीट पे उतारू हो जाती है, लहूलुहान करने पर मजबूर कर देती है। और ये वाकई जिस तरीके से गुंडों वाली पार्टी, हम साफ तौर पर ये कह सकते हैं, क्योंकि किसी से भी तस्वीरें छुपी नहीं है कि कैसे पश्चिम बंगाल में लगातार घुसपैठियों को संरक्षण दिया गया है, लगातार देशद्रोही बातें की जाती हैं, देश विरोधी बातों को बढ़ावा दिया जाता है। लेकिन सबके बीच में बड़ी बात यह है, जो झटका ममता बनर्जी को आज लगा है वो वाकई इस ओर सोचने पर इशारा करता है कि अब आगामी चुनाव में ममता बनर्जी को एक भी सीट हासिल नहीं होगी, क्योंकि जिस तरीके से वोट बैंक की राजनीति सिर्फ ममता बनर्जी करती हैं, अब उनको एक के बाद एक मुंहतोड़ जवाब मिल मिल रहा है। क्योंकि इससे पहले भी शुभेंदु अधिकारी ने पार्टी छोड़ने के बाद ममता बनर्जी पर कई आरोप लगाए थे। उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि उन्होंने ममता को राजीव गांधी ने पाला है, लेकिन उन्होंने Congress को धोखा दिया। पश्चिम बंगाल में Congress को ममता ने तोड़ा है। और अधिकारी का ये भी कहना था कि चुनाव से पहले लोगों को राजनीतिक निर्णय लेना होगा और ये वक्त ममता को हराकर आगे बढ़ने का है। तो देखिए किस तरीके से जो उन्हीं के बेहद करीबी माने जाते थे शुभेंदु अधिकारी, उनका ये इस तरीके का बयान सामने आया है। इसके अलावा आपको बता दें कि शुभेंदु ने जब TMC छोड़ी उसके बाद उन्होंने लगातार ममता पर वो हमलावर दिखाई दिए थे। उनका ये भी कहना था कि TMC एक निजी कंपनी की तरह काम करती है जिसे दो लोग चलाते हैं। उनका इशारा ममता बनर्जी और उनके भतीजे अभिषेक बनर्जी की ओर था। अधिकारी ने ममता की हार के दावे के साथ ये भी कहा था कि अब वो पूर्व मुख्यमंत्री वाला अपना लेटर हेड छपवा कर रख लें, क्योंकि अब उनकी सत्ता वापस नहीं आने वाली, क्योंकि अब BJP लगातार प्रदेश में जिस तरीके से जन समर्थन BJP को मिल रहा है वो अपनी सरकार बनाएगी। और इसके पहले जिस तरीके से हमने देखा था कि BJP की परिवर्तन रैली में जब Amit shah पहुंचे थे तो किस तरह का जनाधार मिला था, लोगों ने इतना प्यार जताया था, जिसको लेकर Amit shah ने भी साफ तौर पर यह साफ कर दिया था कि जो भी तमाम तरह की कोशिश कर लें हमारी परिवर्तन यात्रा को रोकने के लिए, लेकिन अब जो 2021 में जो लहर BJP की आएगी, जो सरकार BJP की बनेगी, उसे कोई नहीं हटा सकता। और इसी कड़ी में उन्होंने साफ तौर पर यह भी कहा था कि कोई माई का लाल नहीं जो बंगाल में चुनाव को प्रभावित कर सके। चुनाव से पहले ममता के गढ़ में दहाड़ने दहाड़ते हुए Amit shah ने कई बड़े बातें कही थी। आपको बता दें कि साफ तौर पर उन्होंने अपनी यात्रा की शुरुआत करते हुए ये साफ तौर पर कहा था कि किसी में भी हिम्मत नहीं है कि वो यहाँ पर वोट को प्रभावित कर सके। उन्होंने कहा कि जनता ने 10 साल ममता बनर्जी को दिए, केवल 5 साल अगर मोदी को दिए जाते हैं तो सोनार बांग्ला बनाकर दिखा देंगे। और साथ ही साथ इसके अलावा घुसपैठ पर भी जमकर निशाना साधते हुए Amit shah ने आगाह किया ममता बनर्जी को। आपको बता दें, Amit shah ने साफ तौर पर कहा कि बंगाल में सत्ता आती है तो घुसपैठी तो दूर, पक्षी भी घुसपैठ नहीं कर सकेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि बंगाल में दुर्गा पूजा या सरस्वती पूजा की अनुमति नहीं मिलती है, पूजा करने के लिए अदालत जाना पड़ता है। शाह ने इसी के साथ ये भी कहा कि भाजपा के जो सैकड़ों कार्यकर्ता मारे गए हैं उन सभी का हिसाब भी लिया जाएगा। आपको बता दें, जिस तरीके से लगातार बंगाल में अब चुनावी सुगबुगाहट जो है वो तेज हो चुकी है। राज्य में चुनाव अप्रैल या मई में संभावित हो सकते हैं और इसको लेकर लगातार जिस तरीके से ममता बनर्जी जो ऊंची राजनीति करते हुए दिखाई पड़े हैं, क्योंकि जिस तरीके से सभी को प्रदेश में अपनी अपनी रैली करने का अधिकार है, लेकिन ममता जिस तरीके से लगातार वो सिर्फ ये चाहती हैं कि उनके प्रदेश में गुंडागर्दी हो, लगातार जो आतंकवाद का संरक्षण है वो बना रहे, इसको लेकर लगातार वो BJP की रैली को प्रभावित करने की कोशिश कर रही है। हालांकि उनको, अ, इस जो उन्होंने याचिका दायर भी की थी कि BJP की रैली ना हो, उसको लेकर भी कड़ा जवाब मिल चुका है। उनकी याचिका को साफ तौर पर खारिज कर दिया गया है। लेकिन इन सब के बीच बड़ी बात यह है कि जो ममता बनर्जी लगातार दम भर रही थी अभी तक अपनी TMC टीम ब्रिगेड के साथ, अब उन्हीं के टीम ब्रिगेड की जो टीम के मेंबर हैं उन्हें छोड़कर एक एक कर कर जा रहे हैं। और अब ये साफ तौर पर जाहिर है कि आगामी चुनाव में, विधानसभा चुनाव में ममता की बहुत करारी हार होने वाली है और BJP जिस तरीके से बहुमत से अपनी सरकार बनाएगी, वाकई पूरा देश देखेगा। और जो ममता बनर्जी जो लगातार जिस तरीके से लोगों को बरगलाने का वो काम करती है, अब उनकी दुकान जो है वो बेहद जल्द बंद हो जाएगी, क्योंकि अब वाकई जिस तरीके से ममता बनर्जी को एक के बाद एक कड़े प्रहार जो Amit shah ने किए, इससे साफ तौर पर यह बयां होता है कि अब ममता की जो सरकार है वो बेहद जल्द गिरने वाली है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार एक बार फिर से CAA को लेकर माहौल खराब करने की जो कोशिश ममता बनर्जी कर रही थी, इसको लेकर भी गृह मंत्री Amit shah ने अपना साफ तौर पर जवाब देते हुए कहा था कि कोरोना वैक्सीनेशन खत्म होने के बाद इसे भी अमल में लाया जाएगा और इसके बाद CAA को लागू किया जाएगा और इसके बाद देखते हैं कि ममता बनर्जी कैसे अपने आतंकवाद जो साथी हैं उनको बचा पाती हैं। यही नहीं, Amit shah ने साफ तौर पर यह भी कहा था कि चुनाव खत्म होते ही ममता दीदी भी जय श्री राम के नारे लगाने लगेंगी, जय श्री राम बोलने लगेंगी। लेकिन सबके बीच बड़ी बात यह है कि जो आज TMC को बड़ा झटका लगा है, ये आगामी चुनाव को लेकर कई तरह कई, अ, चीजों की ओर इशारा करता है कि अब ममता बनर्जी पूरी तरीके से टूट चुकी है। उनका जो घमंड था, जो बौखलाहट थी, वो अब इस तरीके से सामने आ रही है कि वो ऐसी बातें कर रहे हैं कि वो, वो पद किसी और को दे देंगे। लेकिन इन सब के बीच वाकई ये देखने वाली बात होगी कि आगामी चुनाव में जिस तरीके से BJP लहर पूरी तरीके से पश्चिम बंगाल में दिखाई पड़ रही है, इसी बीच ममता दीदी अपनी साख कैसे बचा पाती है, ये देखना वाकई दिलचस्प होगा। और इस पर आपकी क्या कुछ राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।